हेलो एवरीवन, आज हमारी lt sst के अंदर ज्योग्राफी की पांचवी क्लास है। पिछली कुछ क्लासों में हमने सौरमंडल और अर्थ के बारे में पढ़ा था। तो सबसे पहले हम पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा उसे रिवाइज कर लेते हैं क्विकली, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो पिछली क्लास में हमने जो पढ़ा था वो हमने सबसे पहले पढ़ा सोलर सिस्टम, हम कंप्लीट कर चुके थे अपनी पहली दो क्लासों के अंदर। पिछली क्लास में हमने अर्थ के कुछ कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। देखते हैं क्या पढ़ा था। इसमें हमने सबसे पहले लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, जो बहुत बेसिक सी चीज़ होती है ज्योग्राफी के अंदर, इंपॉर्टेंट भी है, आपके सिलेबस के अंदर भी है, इसके बारे में हम पढ़ चुके थे। जिसमें हमने पढ़ा था लैटिट्यूड की डेफिनेशन क्या होती है। मैंने बताया था कि इस तरीके से जो हॉरिजॉन्टल लाइनें हैं ये लैटिट्यूड कहलाती है, इसकी मैंने डेफिनेशन भी बताई थी, जिसने नहीं देखी हो पहले पिछली वीडियो जाके देख लें। उसके अलावा मैंने कर्क रेखा के बारे में बताया था, मकर रेखा के बारे में बताया था कि ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश पे होते हैं। वैसे आर्कटिक और अंटार्कटिक जो दोनों साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांशों पे मौजूद होते हैं, ठीक है, ये हम लोग पढ़ चुके थे। इसके अलावा हमने पढ़ा ताप कटिबंधों के बारे में। हमने जाना कि कैसे लैटिट्यूड से यानी अक्षांशों से डिफरेंट टाइप के ताप कटिबंध बने होते हैं पृथ्वी पर। तो इस तरीके से हमने डिफरेंट ये ताप कटिबंधों के बारे में पिछली क्लास में पढ़ लिया था। फिर हमने पढ़ा लॉन्गिट्यूड के बारे में, इसकी डेफिनेशन के बारे में मैंने बता दिया था कि जो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, जिसे हम ग्रीनविच मेरिडियन भी कहते हैं, ग्रीनविच लाइन कहते हैं, इसके दोनों तरफ यानी पूर्व और पश्चिम में जो लाइनें खींची गई हैं उनको ही हम लॉन्गिट्यूड यानी देशांतर कहते हैं। इसमें मैंने ये भी बताया था प्राइम मेरिडियन यानी जो ग्रीनविच मेरिडियन है इसी को हम प्राइम मेरिडियन भी कहते हैं, इसके बारे में हम पढ़ चुके थे। इसके बाद हमने पढ़ा था कि देशांतर यानी जो लॉन्गिट्यूड है उसका यूज कैसे किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट टाइम निकालने के लिए। इसमें हमने पढ़ा था कि जो टाइम जोन है वो तीन टाइप के टाइम जोन हमने इसमें पढ़े थे, लोकल टाइम और स्टैंडर्ड टाइम, दो टाइम दो टाइप के हमने टाइम जोन पढ़े थे। उसमें हमने ये भी पढ़ा था कि जो जीएमटी है और आईएसटी है ये दोनों एक तरीके से स्टैंडर्ड टाइम है अलग अलग, ठीक है। लोकल टाइम के बारे में हमने पढ़ा था क्या होता है कि जो किसी भी स्पेसिफिक जगह पे जो वो देशांतर में जो स्थान, अगर कोई स्थान पड़ता है उसकी उस देशांतर के अकॉर्डिंग किसी भी एरिया का हम जो अगर टाइम कैलकुलेट करें तो लोकल टाइम होता है, ये हम पढ़ चुके थे। इसके बाद हमने पढ़ा था स्टैंडर्ड टाइम के बारे में। स्टैंडर्ड टाइम के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि कोई भी कंट्री, क्योंकि एक कंट्री है तो बहुत सारे देशांतर से गुजरती है, बहुत देश, बहुत सारे देशांतर उस कंट्री से गुजरते हैं, तो उन जो अलग अलग देशांतरों से अगर लोकल टाइम का हम कैलकुलेट करें तो एक देश में कई सारे टाइम हो जाएंगे। इसलिए कंक्लूजन क्या निकाला गया कि पूरे देश में एक टाइम होगा, और यूजुअली ऐसा किया गया कि उस कंट्री से बीच से निकलने वाले देशांतर का लोकल टाइम को ही उस पूरे देश में अप्लाई किया गया और यही टाइम का कहा स्टैंडर्ड टाइम, ये हम पढ़ चुके थे, ठीक है। फिर हमने इसके अंदर पढ़ा था आईएसटी, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, क्योंकि मैंने अभी जो बताया कि स्टैंडर्ड टाइम क्यों लिया गया, क्योंकि पूरे देश में एक ही टाइम रहे, ठीक है। तो इंडिया का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो 82 and half degree eastern latitude के अकॉर्डिंग चलता है, तो इसी को इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं, ये हम पढ़ चुके थे।
जीएमटी के बारे में भी हमने पढ़ा था कि जीएमटी भी एक तरीके का स्टैंडर्ड टाइम है जिसमें हमने जीरो डिग्री जो देशांतर है इसके अकॉर्डिंग टाइम की अगर कैलकुलेट करें तो जीएमटी होता है। अंतर्राष्ट्रीय डेट लाइन के बारे में हम पढ़ चुके थे कि 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड यानी 180 डिग्री देशांतर से गुजरती है, और ये भी बताया था कि इसके दोनों तरफ एक डेट का परिवर्तन होता है, हालांकि 24 घंटे का टाइम डिफरेंस नहीं होता। ठीक है, ये डिफरेंट मॉक्स में जो संडे मॉक्स होंगे उसमें पूछूंगा इनको, बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा इन चैप्टर्स के बारे में, ये एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ठीक है, डेट लाइन हम पढ़ चुके थे। इसके अलावा मैंने इसके बारे में बताया था कि ये एक मेरा चैनल है जिसमें हम क्या करते हैं कि एनिमेशन डिफरेंट टाइप के जो ईजियर कॉन्सेप्ट हैं, जो बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, जो हम हायर क्लास में नहीं पढ़ते, हमने जो बचपन में पढ़ना चाहिए था लेकिन हम वो नहीं पढ़ पाए, जिसकी वजह से हमारी जो ज्योग्राफी है वो वीक हो गई है। तो यहाँ पे वो बेसिक छोटी छोटी वीडियो के अंदर समझाया गया है, तो आप इस तरीके से ज्योग्राफिकल साइंस से सर्च करके वहाँ पे जा सकते हैं। ठीक, तो इस तरीके से हम पिछली क्लासों में लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड तक अपना जो है ख़त्म कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे मोशन ऑफ अर्थ के बारे में, जो अर्थ का ही सेकंड कंपोनेंट है, और सीजन ऑफ अर्थ, ये दोनों आज हम कंप्लीट कर देंगे और ये हमारा पहला चैप्टर वर्ल्ड ज्योग्राफी के अंदर आज कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का चैप्टर। तो मोशन ऑफ अर्थ आज हमने पढ़ना है। मोशन ऑफ अर्थ यानी क्या होता है, देखो ध्यान से समझना, मोशन मतलब होता है गतियाँ। अब पृथ्वी जो है वो दो तरीके की गति करती है। एक होता है रोटेशन। रोटेशन मतलब क्या होता है, जिसको हिंदी में परिभ्रमण भी कहते हैं, यानी जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष पर ऐसे गोल गोल घूमती है। आपने सुना होगा कि इस तरीके से वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर ऐसे घूमती हुई, तो इसको कहते हैं पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, इसको कहा जाता है रोटेशन, यानी परिभ्रमण भी इसको हम लोग कहते हैं। ठीक है, घूर्णन भी इसको कहा जाता है। ये सारे शब्द एक ही चीज़ के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो इस तरीके से वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर अर्थ घूमती है। और इसके घूमने से क्या फ़र्क पड़ता है, इसके घूमने से क्या होता है, दिन और रात होते हैं। इस चीज़ को बहुत स्पेसिफिक याद करिएगा। ठीक है, यहाँ पे एग्जामिनर कंफ्यूज करता है, कई सारे एमसीक्यूज में आपसे पूछेगा कि परिक्रमण के कारण दिन और रात होते हैं या परिभ्रमण के कारण होते हैं, इस तरीके कंफ्यूज करता है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो परिभ्रमण जो है, यानी घूर्णन जिसको हम कहते हैं, क्या होता है, अर्थ का जो पृथ्वी है अपने अक्ष पर घूमना, गोल गोल जो घूम रही है, इसी को हम परिभ्रमण कहते हैं, घूर्णन कहते हैं, रोटेशन कहते हैं। ठीक है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, मैंने आपको ये चीज़ बताई दिया, और घूर्णन कहते हैं, इसी की वजह से दिन और रात भी होते हैं। ठीक है, बहुत सिंपल है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब एक चीज़ और है कि यह अपने कक्ष तल पर साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है। इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पे आपको ये दिख रहा है, ये अक्ष है, पृथ्वी का अक्ष है, ये एक्चुअल में सीधा नहीं है, अगर सीधा होता तो ये होता है अक्ष। ठीक है, इसको एक बार मिटा देता हूँ, फिर आप बेहतर तरीके से इसको समझ पाएंगे। देखो ये अक्ष है, वास्तव में अक्ष अभी ये है, लेकिन अगर सीधा होता तो अक्ष कुछ ऐसा होता।
ठीक है, ये होता है, लेकिन है अभी अक्ष ये। इसका मतलब ये है कि अक्ष जो है सीधा नहीं है, वो क्या है, झुका हुआ। पृथ्वी अपने एक्सिस पे इतना झुक गई है आगे, ठीक है। तो अगर मैं इसको बीच से ऐसे इसको इक्वेटर मान लूँ, क्योंकि इक्वेटर बीच में होती है, ऐसे मान लूँ, तो हमें एक चीज़ समझ में आएगा कि यहाँ से ये कुछ कोण आगे झुकी हुई है, ये अक्ष है, ठीक है, यानी ये आगे झुकी हुई है इतना, ये कितनी डिग्री है, ये है साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, ये है साढ़े तेईस डिग्री। ये पूछा जाता है कई बार, तो कितने जो पृथ्वी है वो अपने कक्ष तल पर, ठीक है, इस पर लिखा भी होगा कक्ष, कक्ष के तल पर, ठीक है, तो ये अगर साढ़े तेईस डिग्री है तो ये टोटल नब्बे होता है, तो ये जाके साढ़े छियासठ हो जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है क्या कि अपने कक्ष तल पर कितना झुकी है और अपने जो इसका लंब तल है उसके ऊपर कितना झुकी है। इसमें देखो ध्यान से समझना, ये जो है ये पृथ्वी है, पृथ्वी के अंदर ये कक्ष होना चाहिए था, लेकिन कक्ष ये है, तो ये इसको हम कहते हैं लंब तल, और ये जो सामने वाला है इसको कहते हैं कक्षीय तल, ठीक है। तो कक्षीय तल यहाँ पे कितना है, साढ़े छियासठ डिग्री, और जो लंब तल है वो, वो है आपका साढ़े तेईस डिग्री। बस इसमें इतना याद रखना, कक्ष तल लंब तल याद नहीं भी रख पाए आप तो सिंपल याद रखना कि पृथ्वी अपने अक्ष पर जो झुकी हुई है वो साढ़े तेईस एंड हाफ डिग्री जो है झुकी हुई है, ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। चलिए आगे देखते हैं। तो इस तरीके से हमने समझ लिया कि पृथ्वी की दो टाइप की गतियाँ होती है। पहली हमने समझ ली जिसको हम कहते हैं रोटेशन यानी परिभ्रमण या घूर्णन, और दूसरा टाइप जो होता है वह होता है रिवॉल्यूशन यानी परिक्रमण जिसको हम बोलते हैं। तो इसके बारे में पढ़ते हैं, ये इससे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो परिभ्रमण था उससे इंपॉर्टेंट है परिक्रमण। क्या होता है इसको समझते हैं। देखो हमने ये समझा कि पृथ्वी क्या करती है, एक तो हमें ये पता ही है कि गोल गोल घूमती है अपने अक्ष पर, दूसरी इसके अलावा हमें ये पता है कि ये सन है यानी सूर्य है, इसके चारों ओर ऐसे गोल शेप में, राउंड शेप में ऐसे चक्कर लगाती है पृथ्वी, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रहा हूँ, उसको ध्यान से समझिएगा कि क्या है कि पृथ्वी क्या कर रही है। पृथ्वी अपने राउंड शेप में ऐसे चक्कर लगा रही है किसके, सूर्य के चारों ओर पूरे साल। और ये एक चक्कर पूरा करने में कितना दिन लेती है, तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है। वैसे तीन सौ पैंसठ दिन और सिक्स आवर्स लेती है, ये शायद आपको पता होगा कि वैसे हम तीन सौ पैंसठ दिन और सिक्स आवर का टाइम लेती है, लेकिन हम जो है एक साल में तीन सौ पैंसठ ही दिन मानते हैं। और ये छः आवर जो बच जाते हैं इनको हम अलग-अलग चार सालों में जोड़ते हैं और एक दिन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, चौबीस आवर हो जाएंगे, यानी एक दिन कंप्लीट हो जाएगा। और इन चार सालों में एक बार लीप ईयर होता है तो तब हम जो है तीन सौ छियासठ दिन मान लेते हैं, ठीक है, सिंपल है। तीन सौ पैंसठ दिन और छः आवर में घूमती है, ये भी कई कई बार ऑप्शन में देगा, तो ध्यान रखिएगा तीन सौ पैंसठ दिन और छः आवर में घूमती है, ठीक। तो इस तरीके से तो ये है पृथ्वी के, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना जो है वो परिभ्रमण कहलाता है। इससे क्या इफेक्ट पड़ता है, एक तो हमने पढ़ लिया कि पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने से दिन और रात होते हैं। सिंपल इतना ध्यान रखना कि इससे केवल दिन और रात होते हैं जो अपने अक्ष पर घूमती है, लेकिन जो सूर्य के चारों ओर घूमती है इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से जो है दिन और रात की जो ड्यूरेशन है यानी लंबाई है लंबाई कहने का मतलब है जो आवर्स हैं वो कम ज़्यादा होते हैं। जैसे आपने ये देखा होगा कि अगर गर्मियों का टाइम है, जैसे अब समर आ रहा है, गर्मियाँ आ रही हैं, तो गर्मियों के टाइम में दिन बड़े होते हैं और रातें जो है वो छोटी होती हैं। और इसका उल्टा होता है सर्दियों में। विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में आपकी रात जो है वो बहुत बड़ी होती है और दिन जो है वो बहुत छोटा होता है। ये क्यों हो पाता है? इसी परिभ्रमण के कारण, ठीक है। देखना जैसे जैसे जो होगा, जब गर्मियों के टाइम होता है उस टाइम पे जो पृथ्वी है वो सूर्य के नज़दीक होती है। नज़दीक होने की वजह से क्या होगा कि जल्दी सूर्य उदय हो जाएगा और बाद में अस्त होगा, इस वजह से दिन बड़े होंगे। और सर्दियों के टाइम पे जो है ये पृथ्वी कहीं दूर पहुंचती है। जैसे देखो ये ये दिसंबर और दिसंबर का टाइम है, यानी पृथ्वी इस टाइम पे दूर होती है। हालांकि इस पिक्चर में जैसा दिखाया गया है वैसा एग्जैक्ट नहीं होता, लेकिन ये मान के चलिए कुछ इस तरीके से होता है कि दिसंबर के टाइम पे पृथ्वी जो है हमारे एरिया से, देखो इसमें एक चीज़ ये भी एड ऑन है कि जैसे ये अर्थ है और जो इंडिया है वो पड़ता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, यानी उत्तरी गोलार्ध में, तो दिसंबर के टाइम पे उत्तरी गोलार्ध से दूर होती है। इसके हम बाद में पढ़ेंगे इस चीज़ को कि एग्जैक्ट कैसे होता है। तो अभी फिलहाल सिंपल इतना याद रखिए कि दिसंबर के टाइम पे जो होती है सर्दियाँ होती है, तो उस टाइम पे क्या होती है, रातें बड़ी होती हैं और दिन जो होती है वो छोटे होते हैं, ठीक है। ऐसे ही समर में इसका उल्टा होता है। तो इस तरीके से क्या होता है, पृथ्वी के चारों ओर, सॉरी सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के घूमने के कारण, यानी जो परिक्रमण है उसके कारण क्या होता है, दिन और रात जो होते हैं वो छोटे बड़े होते हैं, ठीक है। ये इसका एक इम्पैक्ट हो गया। इसके अलावा क्या होता है कि जैसे घूम रही है, देखो दिसंबर में यहाँ गई, जनवरी में है, मार्च है, इस तरीके से घूम रही है, यानी इसी की वजह से क्या होंगी, ऋतुएं होंगी, सीजन्स होंगे। कैसे होंगी? क्योंकि दिसंबर में है तो सर्दी है, जनवरी में है तो थोड़ी गर्मी शुरू हो जाती है, मार्च में थोड़ी और गर्मी शुरू हो जाती है, पीक जून के टाइम पे और गर्मी होती है। तो इसी परि जो परिक्रमण है यानी इसका रिवॉल्यूशन है, इसी के कारण जो है अलग प्रकार की ऋतुएं होती हैं और दिन और रात की जो लंबाइयाँ हैं, ड्यूरेशन है, उनमें कम ज़्यादा टाइम होता है, ठीक है। छोटी बड़ी रातें होती हैं, ये ध्यान रखना। तो ये पूछा जाता है कि एक बार ऑप्शन के अंदर बना के पूछेगा कि परिक्रमण के कारण क्या होता है, परिभ्रमण के कारण होता है, तो ये होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया जो लिखा हुआ कि पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर एक निश्चित पथ में गति करना परिक्रमण कहलाता है। और अपसौर और उपसौर क्या होता है, ये भी बहुत सिंपल सी चीज़ है। हमने जैसे चंद्रमा में पढ़ा था, हमने वहाँ पे पेरिजी और अपेरिजी पढ़ा था, ठीक है। वैसे ही सेम यहाँ पे है कि उपसौर और अपसौर, यानी जब पृथ्वी जो है सूर्य के सबसे नज़दीक है उस टाइम को कहते हैं पेरिहिलियन यानी उपसौर, और जब पृथ्वी जो है सूर्य से सब, सबसे दूर पॉइंट पे, यानी इससे दूर कभी नहीं जाती, वो सबसे दूर वाला पॉइंट कहलाता है अपसौर। इसकी डेट ही बहुत जरूरी याद रखना कि हमेशा ये एक ही डेट को होगा। अपसौर जो होता है वो होता है चार जुलाई को, और उपसौर जो होता है वो होता है तीन जनवरी को। इस डेट को याद रखना, ये कई बार एग्जाम में पूछी गई। पृथ्वी जब सूर्य से सबसे ज़्यादा नज़दीक होती है उसको उपसौर, और सबसे ज़्यादा दूर जब होती है उसको कहते हैं अपसौर। अपसौर होता है चार जुलाई को और उपसौर होता है तीन जनवरी को। ठीक है, सिंपल है, कंफ्यूज होने की जरूरत है नहीं। तो ये है। इसके अलावा देखो, ये चीज़ मैंने आपको बता दी कि इसके कारण ऋतुएं होती हैं। ठीक है, ये जो परिक्रमण है इसी के कारण जो है ऋतुएं होती है और दिन और रात की लंबाई जो है वो छोटी बड़ी होती है, ये हम जान चुके हैं। इसके अलावा एक दो चीज़ और है, देखो एक तो है विषुव, विषुव को हम बोलते हैं इक्विनॉक्स, ये, और एक है सोलिस्टिक। ये क्या होता है इसको, इसको ध्यान से समझना है। ठीक है, देखो जैसे पृथ्वी ये है, घूम रही है, ठीक है, ये परिक्रमण पूरा तीन सौ पैंसठ दिन में कर रही है, यानी तीन सौ पैंसठ दिन में इसकी अलग अलग इस तरीके से पोजीशंस होती हैं। तो तीन पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पोजीशन है ये वाली, दूसरी पोजीशन है ये वाली, तीसरी है ये वाली और चौथी है। ये चारों पोजीशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या होता है देखो, सेम चीज़ ये भी है, इसे इससे समझते देखो कि जब दिसंबर का टाइम होता है, ये पृथ्वी है, देखो ये पृथ्वी, तो इसका इस टाइम पे क्या होता है, ये इक्वेटर है यानी भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा है, मकर रेखा है। इस टाइम पे जो सूर्य का प्रकाश है वो मकर रेखा पर लंबवत होता है, क्योंकि ये कर्क रेखा, क्योंकि देखना ये अर्थ इस साइड झुकी हुई है तो ये दूर चला जाता है, यानी कर्क रेखा वाला पार्ट दूर गया हुआ है। तो इस दिसंबर वाले टाइम में जो मकर रेखा वाला पार्ट है वो क्या है, पृथ्वी के सॉरी सूर्य के सामने होता है। इसको कहते हैं विंटर सोलिस्टिक। सिंपल इतना ध्यान रख लो। अगर ये ऐसे देखो एग्जाम में आपके कॉन्सेप्ट नहीं आने वाले हैं, अब मैं तो सिर्फ समझने के लिए आपको बता रहा हूँ। अगर ये बहुत ज़्यादा हैवी लग रहा है तो सिंपल याद रख लो कि जो दिसंबर वाला टाइम होगा, दिसंबर में सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होगा, ठीक है। और उसके बाद जब मार्च वाला टाइम होगा, मार्च में भूमध्य रेखा पर सूर्य लंबवत होगा, भूमध्य रेखा पर सूर्य लंबवत होगा। इसके बाद जैसे मार्च के बाद आएगा जून वाला टाइम, और जून वाले टाइम पे कर्क रेखा पर सूर्य लंबवत होगा। और फिर उसके बाद जो आपका सितंबर वाला टाइम, तब दोबारा भूमध्य रेखा पर सूर्य लंबवत होगा, ठीक है। जब जब भूमध्य रेखा पर सूर्य लंबवत होता है इसको कहते हैं विषुव, विषुव या इक्विनॉक्स, इंग्लिश में कहते हैं इसको इक्विनॉक्स। और जब मकर रेखा पे सूर्य लंबवत होता है इसको कहते हैं विंटर सोलिस्टिक, ठीक है। ये लिखा है देखो विंटर सोलिस्टिक, और हिंदी में इसको कहते हैं शीत अयनांत, शीत अयनांत। और वैसे ही जून में जब कर्क रेखा पर सूर्य लंबवत होता है तो इसको कहते हैं समर सोलिस्टिक, ठीक है, समर सोलिस्टिक। ये भी यहाँ पे लिखा है देखो समर सोलिस्टिक, ठीक है। और इसको हिंदी में कहेंगे क्या, ग्रीष्म अयनांत। बस इतना आपके एग्जाम में आने वाला है।
अयनांत, ठीक है। इतना आपके एग्जाम में आने वाला है। मैं इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकता हूँ आपके लिए, लेकिन होगा क्या कि उससे कन्फ्यूजन बढ़ेगा। आपके एग्जाम में वो टिपिकल आईएएस वाला पेपर बनने वाला नहीं है कि जहाँ पे बिल्कुल एकदम स्टेटमेंट को लेके वन और टू, टू एंड थ्री ऐसा पूछने वाला है, बिल्कुल नहीं। फैक्चुअल क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है, तो सिंपल ये चीज़ याद रख लो आप, ठीक है, कि कब मकर रेखा पर लंबवत होगा, कब भूमध्य रेखा पर लंबवत होगा, कब कर्क रेखा पे होगा और कब वापस से भूमध्य रेखा पर होगा। ये पूरा एक सर्कल लगा था, जैसे ये दिसंबर पे यहाँ पे है मकर रेखा पे, फिर भूमध्य रेखा पे आया, फिर कर्क रेखा पे आया, फिर भूमध्य रेखा सॉरी फिर कर्क रेखा के आने के बाद फिर भूमध्य रेखा पे आया और फिर वापस यहाँ चला गया, ठीक है, मकर रेखा पे। तो इस तरीके से घूमते घूमते ये राउंड पूरा करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ये भी वही चीज़ है जिसमें इस तरीके से दिखाया गया कि अलग अलग टाइम पे अलग अलग होता है। अब यहाँ पे एक डेट भी याद रखिएगा, ये डेट कभी कभार पूछता है। दिसंबर का मतलब है बाईस दिसंबर, मार्च का मतलब है इक्कीस मार्च, जून का मतलब है इक्कीस जून और सितंबर का मतलब है तेईस सितंबर, ठीक है। ध्यान रखिएगा, सिर्फ इतना ध्यान रखिएगा कौन से तारीख, कौन से महीने में कौन सी रेखा पे सूर्य लंबवत रहता है और उसको क्या कहते हैं, ठीक है। और इन दोनों टाइम को जब जब दो बार भूमध्य रेखा पे लंबवत होता है, यानी तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च को दो बार होता है, तो इनको विषुव ही कहते हैं, विषुव या इक्विनॉक्स, ठीक। बहुत सिंपल है, इसको ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा, जब ऋतु होती है, मैंने बताया कि पृथ्वी के परिक्रमण के कारण ऋतुएं होती हैं, तो ऋतुएं जो है किस किन किन दो कारणों की वजह से होते हैं। एक है पृथ्वी का अपने सॉरी सूर्य के चारों ओर घूमना यानी रिवॉल्यूशन, दूसरा है इसके एक्सिस का झुका होना। कैसे होता है इसे भी हम आधे घंटे के अंदर एक्सप्लेन करके समझ सकते हैं, लेकिन उतना आपको समझने की बिल्कुल ज़रूरत है नहीं। आप सिर्फ इसको याद करिए कि क्या कि दो तरीकों से ऋतुएं होती हैं, यानी दो कारण होते हैं ऋतुओं के पीछे, एक सूर्य सॉरी पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना और दूसरा है जो पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुका होना। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको ध्यान से समझ के उसमें करके आइएगा, ठीक। इससे अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है, आप मुझे, आपका ग्रुप बना हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, उसमें मैं ऐड हूँ, आप वहाँ से मुझे डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि कौन सी चीज़ आपको इसके अंदर समझ में नहीं आई है या कोई चीज़ आप क्या आपको रिवाइज करनी है, वो वहाँ पे कर सकते हैं। हम डाउट सेशन भी लेंगे जल्दी, जैसे मैं फ्री होता हूँ लाइव डाउट सेशन मैं आपका कराऊंगा, जिसमें आप अपने सारे डाउट्स रेडी रखिएगा, उसमें मैं एक एक करके सब सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो इस चीज़ से इसको ध्यान रखिएगा। इसके मॉक्स भी मैं आपको देता रहूँगा ताकि ये चीज़ें आपके दिमाग में एकदम से क्लियर हो जाएँ, ठीक। तो इस तरीके से जो मोशन ऑफ अर्थ रहा था ये हमने कंप्लीट कर लिया, जिसमें हमने देखा कि दो टाइप की रोटेशन और रिवॉल्यूशन, दो टाइप की गतियाँ होती हैं और क्या होता है ये हमने समझ लिया, और इसके अलावा सीजन ऑफ अर्थ भी समझ लिया। तो इस तरीके से हमारा जो पहला वाला चैप्टर था अर्थ एंड सोलर सिस्टम वाला, ये कंप्लीट होता है। इसमें सोलर सिस्टम हमने पहले ही समझ लिया था, अर्थ के यानी पृथ्वी के बारे में जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हमने समझ ली, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। छोटी क्लास है लेकिन ज़्यादातर चीज़ें, क्योंकि थोड़ी सी डिफिकल्ट वाला पोर्शन था आपके लिए, मैं समझ सकता हूँ कि अगर आप जो है ज्योग्राफी आपकी वीक है तो वो थोड़ा सा टफ पड़ने वाला है, लेकिन हाँ फिर भी ऐसा कुछ नहीं है, मैंने ये बता दिया कि आपको क्या चीज़ याद करनी है क्या नहीं करना है, और कोई भी कन्फ्यूजन होगा तो आप मुझसे डायरेक्टली ग्रुप के माध्यम से आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for joining us, फिर मिलते हैं नेक्स्ट।